मेरे प्यारे विद्यार्थी उत्कर्ष परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। कैसे हैं आप सभी? प्रीति, जिज्ञासा, रोशनी, नरेश, मनीष जी, महिपाल जी, सभी का हार्दिक अभिनंदन आज की क्लास में। आज हम क्या करने वाले हैं, आज जो है हमारा चैप्टर नई बुक जो थर्ड वाली बुक है, आधुनिक भारत उपनिवेशवाद और देहात, जिसमें मैंने कुछ क्वेश्चंस आपको करवाए थे, उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत अच्छे से आपको पढ़ना है। cuet के क्वेश्चन भी करवाऊंगी ताकि आपकी प्रैक्टिस जो है और बढ़िया हो सके। Very good morning, very good morning, कैसे हो बच्चा, सभी का हार्दिक अभिनंदन आज की क्लास में। चलो शुरू करते हैं। एकदम बढ़िया ममता, एकदम बढ़िया, वेरी गुड मॉर्निंग सबोध बेटा, मानवी, ममता, आरोही, प्राची, सभी का अभिनंदन। चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व से। गांव में जोतदार, पहले तो यह बताओ ये जोतदार का मतलब क्या होता है? देखो हमने तो पढ़ा है क्या, हम जो पढ़ते हैं सबसे ऊपर तो कौन है, अंग्रेज आ गए, अंग्रेज अधिकारी, अंग्रेज भारत में आए तो उनका अधिकार हो गया, तो सबसे ऊपर तो हम क्या देखते हैं, अंग्रेज के बारे में, है ना। तो सबसे ऊपर तो हमारे आ गए अंग्रेज। अब उसके नीचे कौन है बताओ? उसके नीचे राज्य के कर्मचारी हैं, जो अंग्रेज अधिकारी हैं वह राज्य अंग्रेजों के जो कर्मचारी है वह आएंगे। अब चलते हैं गांव की तरफ, कर्मचारी गांव में चलते हैं तो गांव में है किसान, खेतीहर किसान, और उसके ऊपर है जमींदार। देखो अच्छे से सुनोगे, जो कुछ बातें बता रही हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें बता रही हूँ। जमींदार जो है वह कर्मचारी को राजस्व देता है, क्या देता है? भू राजस्व। लेकिन किसान जो जमींदार को देता है वह लगान कहलाता है। अच्छे से समझोगे वह क्या कहलाता है, लगान। यस कुमकुम, वेरी गुड, बिल्कुल ठीक लिखा। अब मैंने कहा ये सब चल रहा था, अब बीच में हम क्या देखते हैं, यहाँ पर एक नया शब्द आ गया जोतदार। यह जोतदार क्या है भाई? यह तो है ही नहीं, जो मैंने कड़ी बताई उसमें है ही नहीं। अब देखो सुनोगे, हम चलते हैं गांव की तरफ। गांव में कौन है? गांव में जमींदार है, किसान है, ठीक है। किसान तो गांव में है ही है, लेकिन किसान को खेतीबाड़ी करने के लिए कर्जा चाहिए, ऋण चाहिए। ये ऋण कौन देता था? ये जोतदार। ये जोतदार है तो किसान ही है, लेकिन ये धनी किसान है और इसके पास क्या है? इसके पास बहुत बड़ी जमीन है, इसके पास क्या है? बड़ी जमीन है, और इसीलिए यह क्या करता है, यह किसानों को ऋण वगैरह उपलब्ध करवाता है। जमींदार कहाँ रहने लगे? जमींदार जो है शहरों में रहने लगे। पहले तो गांव में थे, लेकिन उसके बाद में जमींदार पैसे वाले हो गए, वो शहरों की तरफ चले गए। जोतदार गांव में रहते थे, बिल्कुल ठीक लिखा आपने, जोतदार जो है वो गांव में रहते। अब अब देखो यहाँ पर क्या हुआ, क्या हम देखते हैं ना, दो की लड़ाई में तीसरे को फायदा। जोतदार क्या करता था? जोतदार कहता था, जमींदार चाहता था कि भाई लगान बढ़े। देखो एक शब्द आया लगान के लिए जमा, यहाँ पर शब्द पूछ रहे हैं, बहुत सारे शब्द cuet में पूछ रहे हैं, जुम्मा क्या है, जमा क्या है, अभी उस सब के बारे में बताऊंगी।
अभी फिलहाल सुनो, जमा यानी लगान। जमींदार चाहता था कि लगान बढ़ाए तभी उसको फायदा होगा, क्योंकि उसे फिक्स अमाउंट आगे देना है, बाकी का उसकी जेब में जाएगा, इसलिए वह लगान बढ़ाने के प्रयास, प्रयत्न करता था। लगान बढ़ाने के क्या करता था, प्रयत्न करता था। लेकिन उसमें जोतदार बीच में टांग अड़ाता। जोतदार कहता नहीं, किसानों को कहता तुम लगान मत दो भाई, किसान देंगे तभी तो आगे जमींदार आगे जमा कराएगा। कड़ी है, तीन कड़ी, अच्छे से सुनोगे, तीन कड़ी है, बीच में चौथी कड़ी जोतदार है। जोतदार किसानों को कहता तुम टाइम पे लगान मत दो, जानबूझकर चूक कर दो, जानबूझकर क्या कर दो, राजस्व देने में चूक करो। अब जब चूक होगी तो जमींदार के पास पैसा नहीं आएगा, भाई साहब के पास पैसा नहीं आएगा तो वो आगे कैसे जमा कराएगा, और आगे नहीं जमा कराएगा तो बताओ नियम क्या था, इस इस्तिमरारी बंदोबस्त का नियम क्या था, भूमि जो है वह नीलाम कर दी जाएगी। बस सीधा साधा अंग्रेजों का बहुत अच्छा हथियार था, भूमि नीलाम कर दो। और जैसे ही भूमि नीलाम होगी यह जोतदार जाकर के उस भूमि को खरीद लेगा और इस प्रकार से वो और ताकतवर बन जाएगा। बताओ पूरी पिक्चर क्लियर हुई कि नहीं? थम्स अप भेजकर बताओ कि क्या समझाना चाह रही हूँ, क्या बताना चाह रही हूँ, आप तक पहुंचे कि नहीं पहुंची। हमारे पास तीन घटक ही थे ना, अंग्रेज है, जमींदार है और किसान। बीच में जोतदार आ गया। जोतदार किसान को कहता तुम अपना लगान जो है मत दो। जब लगान नहीं आएगा तो जमींदार राजस्व नहीं दे पाएगा, नहीं देगा तो उसकी भूमि नीलाम हो जाएगी, क्योंकि सूर्यास्त कानून लगा हुआ है। और इसी वजह से जब वो भूमि बिकेगी तो ये जोतदार उसको खरीद लेगा और इस प्रकार जोतदार बहुत शक्तिशाली होते चलेगा। यस, प्राची ने थम्स अप भेज दिया है। यशवी, ममता, ड्रीम, कैलाश, प्रीति, सवोत, समझ में आ गया बच्चा सभी को? चलो बहुत सारे क्वेश्चंस इस पर बनेंगे। तो अब बताओ शक्तिशाली कौन, जोतदार के जमींदार? हिसाब से तो जमींदार ताकतवर, लेकिन वास्तव में जमींदार खोखले, ताकतवर कौन हो गया? ताकतवर जोतदार हो गया। और इसी वजह से जोतदारों की शक्ति जमींदारों की अपेक्षा ज्यादा थी, क्योंकि जोतदार शहरों में रहते थे नहीं, जोतदार कहाँ रहता था? जोतदार है जो गांव में रहता था। जोतदार गांव में रहता, जब गांव में रहेगा एकदम प्रत्यक्ष रहेगा। इसीलिए तो कहती हूँ लाइव कोर्स परचेस करना। क्यों कहती हूँ? रिकॉर्डेड कोर्स सस्ता है, सस्ते के लिए आप फटाफट खरीद लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब तक लाइव नहीं आओगे मैं क्वेश्चन नहीं पूछूंगी, जैसे मैं पूछती हूँ आप बताते हो, इस प्रकार से क्या होता है, बढ़िया याद होता है, क्लास में ही आधा काम हो जाता है, है ना? तो बाद में आपको दिक्कत नहीं होती। बस यही फर्क है, जो सामने है, जो आंखों से दूर दिल से दूर, है ना, कहते हैं ना। तो यह ध्यान रखना है कि ये शहर में नहीं, ये गांव में रहते थे तो पूरा कंट्रोल रखते थे, बड़ी बड़ी जमीनों के स्वामी थे, काफी बड़े वर्ग पर नियंत्रण रखते। और केवल जमीन पर ही नहीं, गांव के जो व्यापारी है, देखो क्वेश्चन और पूछ ले, क्या गांव के व्यापारी पर भी इसका नियंत्रण था? यस। साहूकारों पर भी नियंत्रण था? यस। देखो यहाँ पे क्वेश्चन घुमा के कुछ भी पूछ ले, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करना है, एक क्वेश्चन गलत करने से बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, यह ध्यान रखना है ना। तो यहाँ पर यह चीज अच्छी तरह से ध्यान रखना है कि हम क्या देखते हैं कि ये लोग जो है व्यापारियों पर, साहूकारों पर, यानी पूरे गांव पर अगर दबदबा है तो किसका? जोतदार का। यानी शक्तिशाली कौन? जोतदार जो है सबसे शक्तिशाली हो गए। जोतदार रैयत को अपने पक्ष में रखते थे। यस, बताओ राइट आंसर क्या है? आदि बी आंसर राइट लिख रहे हो, बिल्कुल ठीक है, बी आंसर जो है राइट है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देखो यहां पर बताया गया है कि जोतदार करता क्या था, जोतदार क्या करता था, ध्यान से सुनोगे। बड़ी बड़ी जमीन रखता था, हटीले थे, जिद्दी थे और उन पर जमींदार का वश ही नहीं चलता। कैसे वश नहीं चलता? राजस्व नहीं चुकाते, रुपए ही थोड़े ही देते, कुछ ना कुछ बकाया राशि रह जाती। और इससे क्या हो जाता, जैसे ही बकाया राशि रह जाती थी, जमींदार की रकम बाकी रह गई तो अधिकारी कचहरी में बुलाते, दो तीन घंटे धमकाते, तुरंत उनकी शिकायत करने के लिए पुलिस थाना या मुंसिफ की कचहरी में पहुंच जाते और जमींदार के कारिंदों ने उनका अपमान किया यह कह देते। इस प्रकार से भड़काते रहते छोटे छोटे रेत को। अब देखो इसको समझोगे जो मैंने आपको पूरा समझा दिया। देखो सबसे ऊपर कंपनी है, ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित हो गई। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ, सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध हुआ और सत्रह सौ पैंसठ में पूरे दीवानी अधिकार प्राप्त हो गए, यानी इनकम पर अधिकार, दीवानी अधिकार जो है कंपनी को प्राप्त हो गए। एक इलाहाबाद की संधि हुई थी उसके बाद। अब जब अधिकार हो गए जमीन पर तो जमीन से क्या ले रहे हैं, टैक्स ले रहे हैं, यह ध्यान रखना है। एक बार कमेंट करो, दस बार नहीं करो, मुझे दिखाई दे रहा है भाई, बार बार कमेंट नहीं करना। आपने पढ़ लिख दिया, मैंने सुन लिया, पढ़ाई से संबंधित बात होगी उसी समय जवाब दूंगी, बाकी बातों का जवाब नहीं दे सकती, टाइम नहीं है मेरे पास, है ना। एक बार कमेंट करो, आपको कमेंट की सुविधा है, बार बार कमेंट करके मुझे डिस्टर्ब नहीं करो प्लीज। चलो अब क्या बता रही हूँ, कंपनी राज जो है वह क्या करता था, यहां से टैक्स वसूल करता। टैक्स तभी वसूल करोगे ना जब अधिकार होगा, अधिकार ही नहीं होगा तो कैसे वसूल करोगे। तो अधिकार था कंपनी का, कब आया, पैंसठ में आया, यह ध्यान रखना, cuet ने इसमें भी क्वेश्चन पूछा है। अब बात करते हैं सत्रह सौ सत्तावन प्लासी सवोद एक्सीलेंट। अब बात करते हैं जमींदार क्या करता था, एक जमींदार के पास चार सौ पांच सौ गांव कंट्रोल में होते थे, बहुत सारे गांव, यह ध्यान रखना, चार चार सौ पांच पांच सौ गांव जमींदार के पास होते। अब जमींदार जो है उसके नीचे कौन है, जोतदार भी है और रैयत भी है। अब ये किसान जो है अपनी भूमि और छोटे-छोटे किसानों को दे देते थे, उनसे भी काम करवाते थे, उन्हें शिकमी रैयत कहते थे। शिकमी रैयत भी लगान देगा, रैयत भी लगान देगा, लेकिन जमींदार जो देगा वह राजस्व कहलाएगा। क्लियर है क्या, बताओ फटाफट से। इधर आ जाओ, ये कौन है, धनवान है, और इसमें व्यापारी महाजन सभी आ जाएंगे। ये लोग रेत से क्या देते थे, उधार पैसा वगैरह देते थे। शिकमी रेत इसके भी अंडर है। यह पूरा जो है बंगाल की स्थिति। अब पढ़ो, जमींदार कंपनी को राजस्व देता था, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छे से सुनो। और गांवों पर राजस्व संबंधी मांग निर्धारित करने के लिए जिम्मेदार कौन है, जमींदार। गांव से राजस्व कितना आएगा वो कंपनी नहीं सोचेगी, कंपनी को कोई मतलब नहीं, कंपनी तो, तो जमींदार को कह दिया तुम्हें यह राशि साल में एक बार जमा करानी, बस। अब जमींदार कौन से गांव से कितना ले, क्या करे क्या ना करे, ये सब जमींदार की हेडेक है, यह ध्यान रखना। तो यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। देखो जमा का मतलब क्या है, राजस्व संबंधी मांग को जमा कहा गया है। जिम्मेदारी किसकी थी, तो जिम्मेदारी जमींदार की थी। देखो बहुत सारे क्वेश्चन कराना पॉसिबल नहीं है कि मैं पांच सौ क्वेश्चन कराऊं, इतना तो समय नहीं है, लेकिन एक ही क्वेश्चन में मैं दस क्वेश्चन और बताती हूं, उसको ध्यान से सुनो, उसको ध्यान से नोट करते चले जाओ। अब क्या बता रही हूं, गांव का प्रत्येक छोटा या बड़ा रेत जमींदार को लगान देता था। यहाँ राजस्व नहीं लिखोगे, यहाँ लगान शब्द का यूज करोगे।
जोतदार रेत को उधार देते थे। अब क्वेश्चन आता है कि जोतदारों की आवश्यकता क्या थी, जोतदारों की हटा क्यों नहीं दिया जमींदार ने? क्योंकि रेत को उधार वही देता, उपज बेचता था, रेत को जमीन खुद जोतते, बाकी जमीन शिकमी रेत। क्वेश्चन आ जाए इसको क्रम से लगाओ तो जमींदार, जोतदार, सबसे ऊपर जोतदार नहीं है, सबसे ऊपर जमींदार है, लेकिन शक्ति के अनुसार कह दे तो जोतदार सबसे ऊपर आ गया, उसके नीचे रेत, उसके नीचे शिकमी रेत है। अगर क्रम पूछ ले तब भी ध्यान लगा, लगा रखना है, ठीक है ना। हाँ कोई बात नहीं सबोध, मेरे को समझ में आ गया आपने जो लिखा। तो बताओ ये क्लियर हो गया क्या, किस प्रकार से है यह इसका क्रम? गांव में किसकी शक्ति जमींदारों की अपेक्षा ज्यादा। अब ये पढ़ाने की आवश्यकता नहीं है, अब आपको क्लियर हो गया है किसकी शक्ति जो है ज्यादा होती थी। तो यह ध्यान रखना है, जोतदार जो थे उनकी शक्ति ज्यादा होती थी। जमींदार अपनी जमींदारी नीलाम होने से कैसे बचाते। अब देखो हमें ईस्ट इंडिया कंपनी की पांचवी रिपोर्ट है, उससे पता चलता है जमींदारों का हालत बहुत खराब थी, जमीनें नीलाम हो गई। लेकिन क्या वास्तविक स्थिति यह थी? देखो यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछा है cuet ने, कंसेप्ट बहुत जबरदस्त पूछ रहे हैं, अच्छे से सुनोगे। लगता क्या है, पांचवी रिपोर्ट क्या थी पहले तो यह बताओ। पांचवी रिपोर्ट हमें जो भी पता चलता है वो पांचवी रिपोर्ट से पता चलता है। पांचवी रिपोर्ट क्या थी पहले मुझे इसका आंसर दो। 1813 में इंग्लैंड में एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी, उसे पांचवी रिपोर्ट कहा गया। इसमें क्या बताया गया है, वास्तव में क्या है? देखो ये तो है इंग्लैंड, ठीक है। अब पूरा इंग्लैंड तो भारत नहीं आया, इंग्लैंड से सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई है। East India company, East India company जो है भारत आई है, और भारत से क्या प्राप्त कर रही है? भारत से बहुत जबरदस्त लाभ मिल रहा है भाई, व्यापार करने के लिए तो आई थी ईस्ट इंडिया कंपनी। भारत क्यों आई? बिजनेस लाभ इसीलिए आई थी। हाँ 1813 में प्रस्तुत की गई थी। अब बात करते हैं यहां पर इंग्लैंड में उस समय क्या हो रही है। इंग्लैंड में हो रही है औद्योगिक क्रांति। औद्योगिक क्रांति का मतलब कौन सी लड़ाई है भाई, बताना, कोई बच्चा बताएगा कौन सी लड़ाई है? औद्योगिक क्रांति का मतलब कोई लड़ाई नहीं है, मशीन है, बहुत सारी मशीन है। मशीन से क्या होगा, मैं हाथ से एक सिलाई करके कुछ काम करूंगी तो शायद पूरा एक दिन लग जाएगा, मशीन से करूं तो एक घंटे में वही काम हो जाएगा, है ना। तो यहां ध्यान रखो, औद्योगिक क्रांति यानी बड़े पैमाने पर उत्पादन। यहां पर क्या हो रहा है, बहुत सारी मशीनें और बहुत सारा उत्पादन यहां पर हो रहा है। अब उत्पादन करने से क्या होगा, माल खूब है मेरे पास, अगर वो बिकेगा नहीं तो मुझे प्रॉफिट नहीं मिलेगा। अब माल कहाँ बिकेगा, मंडी में बिकेगा। मंडी कहाँ है, मंडी भारत में है। भारत में बहुत जनसंख्या और इसी वजह से खपत बहुत बढ़िया। तो अंग्रेजों ने क्या करा, अपने उत्पादन को ला करके भारत में बेचा। क्या सारे अंग्रेज आ गए थे? नहीं, सारे अंग्रेज नहीं आए थे, सिर्फ और सिर्फ जो है ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी। अब तकलीफ किस बात की है? तकलीफ इस बात की है कि लाभ सिर्फ इसको मिल रहा है, और जो दूसरे बिजनेसमैन यहाँ पर जो बहुत सारे उद्योगपति हैं जिन्होंने क्या करा है, बहुत सारे उद्योगपति हैं जिन्होंने मशीनें डाली, उनका माल पड़ा है। अब उन्हें ईर्ष्या हो रही है, ये तो बेच रहे हैं और हमारा माल नहीं बिक रहा।
ये तो फायदा उठा रहे, हमें फायदा नहीं हो रहा। इसीलिए जो ये उद्योगपति बचे हुए हैं वह इंग्लैंड की संसद में बार-बार एक बात कहते हैं, बहुत बड़ा मैटर उछालते हैं। वह मैटर यह था, ईस्ट इंडिया कंपनी का कुशासन, कुप्रशासन। ईस्ट इंडिया कंपनी कैसी है, लोभ, उसका लोभ, उसकी, उसकी जो है गलत नीति, उसका तरीका, यह जो है उछाला जा रहा था। बहुत ज्यादा इंग्लैंड में बवाल हो गया। भारत और चीन से भी व्यापार करते थे, उसका भी प्रॉफिट ईस्ट इंडिया कंपनी ले रही थी। तो कुछ जो बचे हुए उद्योगपति है, ये उद्योगपति रो रहे हैं और यह कह रहे हैं कि सारा लाभ किसके पास जा रहा है, सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी। ब्रिटेन को भी नहीं दे रही, ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग जो है खुद ही खा रहे हैं, संसद को भी नहीं मिल रहा, इंग्लैंड को भी लाभ नहीं मिल रहा, और हम पर तो रोक है। थोड़े से व्यक्ति भारत में बैठे हैं, वो खूब पैसा कमा रहे हैं, उनका शासन गलत है और उन्हीं की वजह से जमींदारी प्रथा का पतन हो रहा है। देखो दो चीजें बहुत अच्छे से सुनना, जो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, अच्छे से सुनो। दो चीज क्या बता रही हूं मैं। सबसे पहली बात तो यह कि ब्रिट-, जो ये पांचवी रिपोर्ट थी वह ईस्ट इंडिया कंपनी के कुशासन की आलोचना करती है। एक तो चीज क्या करती, कुशासन की आलोचना, और दूसरा कहती है कि जमींदारी का पतन हो रहा है। देखो, देखो क्या हो रहा है, इतनी जमीनें नीलाम हो रही है, जमींदार लोग जो है ढंग से काम ही नहीं कर पा रहे। आपने बर्नियर पढ़ा है ना, आपने क्या पढ़ा, बर्नियर क्या कहता है, सबसे अच्छी चीज जमींदारी व्यवस्था। कॉर्नवालिस खुद जमींदार था, आप बीए में अच्छे से पढ़ोगे। इस्तिमरारी बंदोबस्त व्यवस्था अंग्रेजों ने लागू करी, यानी इंग्लैंड की संसद ने लागू करी है। इंग्लैंड की पूरी संसद क्या चाहती है, देखो इंग्लैंड के अंदर एक व्यवस्था जो थी उसको बहुत बोलबाला था, वह थी जमींदारी व्यवस्था। इंग्लैंड के लोग क्या चाहते थे, जमींदारी व्यवस्था। और यही तो इस्तिमरारी बंदोबस्त है, यही तो इस्तिमरारी बंदोबस्त में हमने किया जमींदारों के साथ सौदा। यह ध्यान रखना, इंग्लैंड की सरकार जो है वह फेवरेबल थी किसके, जमींदारी के, क्योंकि इंग्लैंड में भी क्या थी, जमींदारी व्यवस्था। इंग्लैंड में भी, इंग्लैंड में क्या थी, जमींदारी व्यवस्था, और कैसी रही, बेस्ट, बहुत बढ़िया उसका रिजल्ट था। और इसीलिए उन्होंने कहा जब तक भूमि का मालिक व्यक्ति नहीं होगा वो इसमें इन्वेस्ट नहीं करेगा, इन्वेस्ट नहीं करेगा तो उपज नहीं बढ़ेगी, उपज नहीं बढ़ेगी तो राजस्व प्राप्त नहीं होगा। पूरी इस प्रकार से आपको जो है एक बात को दूसरी बात से लिंक करते हुए समझना है, ठीक है। और इसीलिए यह लागू किया। लेकिन पांचवी रिपोर्ट में जो दूसरी बात कही गई वह यही कही गई, जमींदारी व्यवस्था डाउन डाउन और डाउन हो रही है भारत में। भारत में क्या हो रहा है, जमींदारी व्यवस्था का पतन। बताओ यह बात एकदम सनसनीखेज है कि नहीं, अच्छे से कंसेप्ट समझ पाए कि नहीं? दो बातें समझनी है। दो बात क्या थी, एक बात तो यह थी कि जमींदारी व्यवस्था के पतन हो रहा है, और दूसरा कंपनी ढंग से काम नहीं कर रही, सिर्फ अपनी जेबें भर रही है, इंग्लैंड को उसका कोई फायदा नहीं हो रहा। ऐसा क्यों कहा?
ऐसा इसलिए कहा ताकि वो भी भारत आ सके। केवल कुछ लोग भारत का लाभ उठा रहे थे, वो दूसरों को चुभ रहा था, वो कांटा लग रहा था। उस कांटे को निकालने के लिए संसद में इसका बवाल हुआ और आखिर यह फैसला लिया गया, ईस्ट इंडिया कंपनी जो भी काम करेगी वो लिखित में भेजेगी और इस प्रकार से हमारे पास उसकी रिपोर्ट आएगी। यही प्रवर समिति थी। अब बताओ एक बार सभी बच्चे एक साथ थम्स अप करके एकदम बढ़िया डायमंड क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, कहीं कोई समस्या तो नहीं? पूरे चैप्टर का निचोड़ जो है मैंने आपको बता दिया है। चलो अब करते हैं क्वेश्चन को। अब बात करते क्या वास्तव में ऐसा था क्या? ये सब फर्जी बात थी। पांचवी रिपोर्ट, कोई किसी से, आप किसी से गुस्सा हो तो गुस्से में गाली दोगे, वास्तव में वो व्यक्ति इतना खराब नहीं है, लेकिन कभी-कभी मन खराब हो जाता है, गुस्सा हो गया तो गुस्से में गालियां दे दी, है ना। तो वास्तव में जो लिखा है उसमें वो बढ़ा चढ़ा कर लिखा है, क्या वो सही है? नहीं, वो सही नहीं है। कैसे सही नहीं है अब ये बताओ। अभी तक तो मैंने बताया क्या वो सही है, अब मैं कह रही हूँ कैसे सही नहीं है, यह आपको बताना है। देखो सही ऐसे नहीं है कि हमने देखा कि जमींदारियां नीलाम नहीं होती थी, सारी बिक्री फर्जी थी, पढ़ा ना आपने। सबसे पहली चीज तो क्या करते थे जमींदार, जानबूझकर देरी करते और उसको जमीन को नीलाम होने देते और उसके खुद के ही एजेंट बैठ जाते और उस जमीन को वापस खरीद लेते। तो इस प्रकार जमींदारी नीलाम नहीं हो रही थी। दूसरा, कुछ जमीन अपनी माँ के नाम कर देते क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी में रूल था। देखो अच्छे से कान खोलकर सुनो, बहुत सारी बातें बता रही हूँ, बहुत बड़ा चैप्टर है, उसको दो दिन में खत्म करना बहुत मुश्किल है, फिर भी कोशिश कर रही हूँ। तो आप एक एक लाइन जो मैं बोल रही हूँ, एक एक शब्द जो मैं बोल रही हूँ, कमेंट भले नहीं करो, ईयरफोन लगा के अच्छे से सुनो और एक एक चीज जो है उसको नोट करो, क्या मैं बताना चाह रही हूँ। वास्तव में जमींदारी कैसे बचाते थे बताओ। तो सबसे पहला तो आपको बताया फर्जी बिक्री, दूसरा जमींदारों के बहुत बहुत जो एकदम उनके फेवरेबल लोग थे, दिल से जुड़े हुए थे, जो उन्हें अपना संरक्षण मांगते थे, वो लठ लेकर के बैठे रहते। भले जमीन बिक गई, मान लो एक जमीन है वो बिक गई, लेकिन उस जमीन पर रहने वाले लोग जो है वो भी चले गए, लेकिन दूसरे आसपास के लोग लठ लेकर यानी बड़ी लकड़ी लेकर बैठे, आओ तो सही, दूसरे लोग यहाँ आ ही नहीं सकते। तो इस प्रकार से जमीन बिकने के बाद भी कब्जा नहीं होता था, लठियाल लोग बैठे रहते थे। दूसरा, अंग्रेजों का एक नियम था। अंग्रेजों का नियम क्या था बताओ? अंग्रेजों ने एक रूल बनाया था, जो जमीन महिला की होगी हम उसे नहीं बेचेंगे, हम उसे नीलाम नहीं करेंगे। तो ये लोग जमींदार बहुत सारा हिस्सा अपनी माँ के नाम कर देते थे, अपनी पत्नी के नाम कर देते थे, इस प्रकार से जमीन को बचा लेते थे। यह ध्यान रखना है ना, तो यह आपको अच्छे से ध्यान रखना। अब बताओ जमींदार को नीलाम होने से कैसे बचाते? कुछ हिस्सा महिलाओं को नाम कर देते, नीलामी की प्रक्रिया में जोड़ तोड़ करते, अपने बच्चों के नाम, बच्चों के नाम से नहीं होगा, महिला के नाम होने पर ही वह जमीन बिच, बक, हमारे पास में बच पाएगी, नहीं तो वो चली जाएगी। जमींदार से जुड़े हुए पुराने रैयत जो होते थे, वो बाहर से आने वाले लोगों को अंदर एंट्री नहीं देते। गांव वाले बहुत पक्के होते हैं, ध्यान रखना। गांव में एकता बहुत है, आज भी है, आज भी गांव में बहुत एकता मिलती है। भले जमीन बिक गई लेकिन मजाक है, कोई जाकर के वहां रह के तो बताओ, लठियाल बैठे हुए तो वो अंदर घुस ही नहीं पाते, है ना। तो यह ध्यान रखना है। तो राइट आंसर क्या होगा बताओ फटाफट से। मैंने सारे पॉइंट क्लियर कर दिए हैं, बस सी छोड़ दो। A B D C right कर दूं क्या बताओ? ए राइट, ए, ए कैसे बताया भाई, सी होगा ना करेक्ट आंसर। हाँ, ए बी डी जो है वह राइट आंसर है, सी आंसर राइट है। चलो आगे चलते हैं। पांचवी रिपोर्ट क्या थी? 1815 में पेश की गई थी क्या? बताओ फटाफट से, राइट है कि रॉन्ग? और अगर रॉन्ग है तो राइट क्या है यह भी बताओ। पांचवी रिपोर्ट भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन और क्रियाकलाप के विषय में थी। बहुत अच्छे से, बहुत बड़ा टॉपिक है, पांच मिनट में समझाया है मैंने आपको, बहुत अच्छे से इसका एक एक पॉइंट ध्यान से सुनना है। बहुत सारे क्वेश्चन इस पर cuet में पूछे हुए हैं और पूछे जाएंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्या है यह, क्यों लिखी गई, इसके पीछे एम क्या था, थीम क्या थी, किसने लिखा, क्या ये सत्य है, बहुत सारे प्रश्न जो है बन सकते हैं। सारे प्रश्न तभी सही होंगे जब कंसेप्ट क्लियर हो। कहीं कोई दिक्कत हो, कहीं कंसेप्ट में समझ नहीं आया हो तो क्वेश्चन पूछो। वेरी नाइस, सभी बच्चों ने लिख दिया, एक्सीलेंट। 1813 में तो रॉन्ग कर दूं ना इसको। अब बात करते किसके बारे में है भाई, ईस्ट इंडिया कंपनी का एडमिनिस्ट्रेशन, ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्य पर है। यह 1002 प्रश्नों में थी और 800 से ज्यादा इसमें परिशिष्ट लिखे गए थे। बिल्कुल ठीक है, ए को छोड़ दो, बाकी सारे आंसर राइट है। बी ठीक है क्या? हाँ, बी आपने लिख दिया, ठीक है। देखो पांचवी रिपोर्ट, इसको आपके एक पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन भी आ रहे हैं, अभी मैं लेकर भी आई हूं एक पैराग्राफ। ये यूं क्यों पैराग्राफ दे दिया? ट्वेल्थ बोर्ड में सोर्स पढ़ो, ठीक है, जानकारी के लिए क्वेश्चन बहुत रेयर आते हैं, लेकिन आप देखोगे cuet सोर्स बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा पूछ रही है। cuet एग्जाम में लास्ट ईयर 2022 में यह पैराग्राफ दिया गया था और इस पैसेज से बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लिए। अब इस पैसेज में कहीं नहीं दिया हुआ है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस स्थायी बंदोबस्त का जनक था, महिला की संपत्ति नीलाम करने से रोक दी जाती थी, लेकिन इसमें से क्वेश्चन पूछे। छोटे बच्चों वाले पैसेज नहीं आएंगे कि पैसेज में से ही आप वो छोटे बच्चों को कैसे सिखाते हैं कि सेम शब्द पकड़ ले और उस पर अंडरलाइन कर ले और वो आंसर चिपका दे, ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा। आपको क्वेश्चन का पैराग्राफ से यह समझना होगा कि टॉपिक क्या है, बस सिर्फ टॉपिक के लिए क्वेश्चन का पैराग्राफ आएगा। अच्छे से सुनो, उसको ढूंढते मत रह जाना कि मैडम पैराग्राफ तो आया पर पैराग्राफ में तो आंसर ही नहीं थे। पैराग्राफ में आंसर नहीं होंगे। छोटी क्लास का अनसीन पैसेज नहीं आ रहा है, cuet का पैराग्राफ जो है वह दे रहा है। और इससे बस ये पकड़ना है आपको कि ये किसके बारे में बता रहा है। भाई हमने सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था पढ़ ली, उसके बाद जो नीलामी हो रही है उसको बता रहा है। और यह भी ध्यान रखना, पांचवी रिपोर्ट सत्य नहीं है, झूठी है। झूठी कैसे है? पूरी झूठी है? नहीं, पूरी झूठी नहीं है। पांचवी रिपोर्ट में लिखने वाला कौन है? अब मान लो मैं गांधी जी को बहुत पसंद करती हूं तो मैं लिखूंगी महात्मा गांधी ने ही तो देश को आजाद करवाया, वो तो राष्ट्रपिता है। मान लो मेरे मन में गांधी जी से कुछ शिकवा शिकायत है तो मैं कहूंगी गांधी जी ने छोटा सा विद्रोह हो गया और जो असहयोग आंदोलन जो था उसको बंद कर दिया, चौरी चौरा कांड इतना सा कांड था।
इतना बड़ा भारत है, छोटी छोटी बातें होती रहती है। अगर गांधी जी वहां रोक नहीं लगाते तो हम बहुत सालों पहले आजाद हो गए थे, क्योंकि हो जाते, क्योंकि देश पूरा आंदोलन के वेग पर था। ये आपने भी पढ़ा है, है ना। तो हर व्यक्ति के अपनी अपनी विचारधारा होती है, ध्यान रखो उसका उससे रिश्ता, उसका उससे गुस्सा क्या था, उसका व्यवहार क्या था। जिसे आप पसंद करोगे उसके लिए अच्छा ही लिखोगे, जिसको आप हेट करोगे वो बेचारा अच्छा भी काम करेगा, आप उसके लिए नफरत लिखोगे। तो यहाँ नफरत दिख रही है, इसमें किसकी नफरत दिख रही है? हाँ, इतिहास का सोर्स नहीं माना जा सकता। नीरज एक्सीलेंट तरीके से आपने समझ लिया है जो मैं बताना चाह रही हूँ, अच्छे से समझना। यस, कंपनी के आलोचक लिख रहे हैं, बिल्कुल आपने सही लिखा है बच्चा कि वास्तव में ये कंपनी के आलोचक की अंदर की जो गुस्सा है वह लिखा हुआ है, है ना। तो अब इसमें पढ़ोगे, अब इसमें उसने क्या बताया, मैंने आपको दो चीज बता दी, एक तो आलोचना और दूसरा जमींदारी व्यवस्था जो फेवरेट थी इंग्लैंड की, इसमें बताया वो पूरी पूरी डाउन हो गई। और इसी पर एक पिक्चर बनी है, बहुत ही शानदार पिक्चर इस पर बनी हुई है, जल सागर, जल सागर, जल सागर जो पिक्चर है उसमें इसी के बारे में बताया, रियल में बनी हुई, आप उसको देखना पिक्चर को, उसमें बताया किस प्रकार जमींदारी व्यवस्था, बंगाल के जमींदार एक बार राजा की तरह थे और अब एकदम उनकी स्थिति डाउन डाउन और डाउन होती चली जाती है, ठीक है। तो यह ध्यान रखना। अब जमींदारों की हालत और नीलामी के बारे में पांचवी रिपोर्ट में कहा गया है, नीलामी बेचने के लिए रखी जाती थी। अब पढ़ो इसमें से क्वेश्चन क्या आया, मैं अभी बताऊंगी आपको। 1203 की बात बता रहे हैं, 96, 70, 97 में बिक्री के लिए विज्ञप्ति जमीन की निर्धारित राशि, उसमें पूछा है जुम्मा क्या है। जुम्मा, जुम्मा का मतलब क्या है, अब अच्छे से सुनो। जुम्मा का मतलब जमीन नीलाम हो रही है। मान लो एक जमींदार है ए, उसने जमीन का राजस्व नहीं चुकाया, अब नीलामी होगी तो नीलामी के लिए अंग्रेज अधिकारी ने कह दिया कितने रुपए राशि निर्धारित करी, देखो 28,70,000, ये तो उन्होंने कहा है, एड दिया है, विज्ञप्ति मतलब क्या, एड छापा है। एड क्या कहा कि भाई जमीन कितने की, 28 लाख की जमीन जो है बिक्री है। जुम्मा क्या है, जो कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है कि इतना रुपया मुझे मिलेगा। ध्यान से सुनो अच्छे से, कंपनी सोच रही है, उम्मीद कर रही है, मैं उम्मीद करती हूँ मेरे सारे बच्चे जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में बढ़िया तरीके से जा पाए, है ना, तो ये उम्मीद है। चलो अब ये तो हो गई उम्मीद, अब बात आगे चलते हैं। लेकिन वास्तव में 17,90,000 में बिकी, ठीक है, अब 17 लाख में बिकी, लेकिन बिकने से क्या हुआ, टेबल पर तो साइन हो गया भाई 17 लाख में तेरे को जमीन दे रहे, लेकिन उस आदमी ने लाकर रुपए कितने रखे टेबल पर, अब देखो 14 लाख रुपए ही वास्तव में प्राप्त हुए, जुम्मा के रूप में प्राप्त हुई। अब ये देखो अच्छे से, तो जुम्मा क्या है, जुम्मा यानी एक्सपेक्टेड अमाउंट है, ठीक है, जो कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है, लेकिन वास्तव में जो राशि थी टेबल पर और उसके बाद में राशि जो प्राप्त हुई उसमें अंतर है। तो यही क्वेश्चन आपके पूछा हुआ है। सत्यजीत राय की पिक्चर बिल्कुल जलसाघर, और इस प्रकार से आपको यही बताया है कि गरीबी बर्बादी का सामना करना पड़ा। सार्वजनिक निर्धारण की राशि यथावत बनाए रखने के लिए राजस्व अधिकारियों को काफी कठिनाई होने लगी। देखो मेन इसमें क्या बता रहा है, जागीरों का टूटना। वास्तव में इसमें क्या बता रहा है इसको समझो, बड़े हो गए आप, छोटे बच्चों वाले पैराग्राफ नहीं पूछेंगे। इसमें यह बता रहा है आपको कि जमींदारी व्यवस्था टूट रही है, जमींदारी व्यवस्था लागू की भारत में, लेकिन वो सक्सेस नहीं हो रही। जमीनें तो नीलाम हो रही है, लेकिन वास्तव में हम देखते हैं जमीनें जो है नीलाम हुई नहीं थी। ठीक है, अभी बताऊंगी कौन सा क्वेश्चन पूछा, कैसे पूछा। अब बताओ पांचवी रिपोर्ट में क्या था। पांचवी रिपोर्ट में आंकड़े हैं, आंकड़े कितनी राशि आई, कितनी, अभी आपको बताई थी ना, आंकड़े हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि अंग्रेज जब भारत में आए तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की भी स्थापना कर दी, बंगाल को सबसे ऊपर कर दिया, मद्रास है, कलकत्ता, वो सारे उनके अंडर में कर दिए, बंबई और मद्रास पूरा जो है बंगाल के अंडर में कर दिया। बंगाल का गवर्नर गवर्नर जनरल हो गया, ये आगे पढ़ोगे। और बंबई और मद्रास में भी अंग्रेजों के अंडर थे, वो भी उनके अंडर में कर दिए। बंगाल का गवर्नर जनरल जो निर्णय लेगा वो सबको फॉलो करना होगा। एक सुप्रीम कोर्ट की भी स्थापना कर दी गई। तो जो रिपोर्टें आती थी जमींदारों की, रेतों की, कलेक्टर्स की, सांख्यिक तालिकाएं हैं, राजस्व और न्यायिक प्रशासन है, उन सब की रिपोर्ट इसमें इंक्लूड की गई थी, यह ध्यान रखना है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो गया हमारा, A B C D all of the above जो है वह राइट आंसर है। नेक्स्ट है मैच करना है, एक लिस्ट को सेकंड वाली लिस्ट से मैच करना है। ठीक है, अब चलो मैच करते हैं। बेनामी, बेनामी क्या है, गुमनाम, यानी नाम ही नहीं है। वास्तव में जब नीलामी होती थी, ऑक्शन जिसे हम कहते हैं, जब नीलामी होती थी ना तो होता क्या था, फर्जी बिक्री होती, मतलब कोई व्यक्ति उसको खरीद लेता, उसका नाम वाम कुछ नहीं है, इसी को कहते हैं बेनामी। तो बेनामी मतलब गुमनाम जो है संपत्ति का बिकना। योमन कहाँ आया, छोटे किसानों के लिए योमन शब्द आया। इस्तिमरारी बंदोबस्त जब लागू किया, फिक्स जो हमारे पास में बंदोबस्त व्यवस्था लागू की गई थी, उस समय यह कहा गया कि छोटे किसान भी अच्छी स्थिति में आ जाएंगे। जमा किसके लिए आया है, लगान के लिए आया है। और महाल यानी एसेट्स है, भूमि है, उसे क्या कहा गया है, महाल कहा गया है। चलो ए का टू, बी का फोर, ए का टू है, बी का फोर, और किसी में तो नहीं है भाई, बी का फोर नहीं, किसी में नहीं है, तो बी आंसर राइट कर दूं क्या, यस, बी लिख दिया आपने। देखो बेनामी का मतलब है गुमनाम। हिंदी और भारतीय भाषाओं में इस शब्द का प्रयोग जब हम सौदे कर रहे हैं तो फर्जी जो बिक्रिया होती है उसके लिए गुमनाम नाम दिया जाता है। देखो ये क्वेश्चन cuet 2022 में पूछा गया। सत्यजीत राय जो है बंगाल के अंदर जो जमींदार थे वो बहुत स्थिति खराब, में आप मूवी की स्टोरी पढ़ना तो पता चलेगा जमींदार बहुत दुखी है, वो कोई शादी वगैरह में नहीं जाता, उसको शहनाई सुनाई सुनाई दे रही है, उसका नौकर हुक्का लेकर आया है और वो अपने नौकर से पूछ रहा है शहनाई बज रही है, यस, तो वो नौकर पूछता है क्या साहब आप शादी में चलेंगे, तो कहता है तुम्हें पता नहीं है मैं कहीं नहीं जाता। एक इंसान जब टूट जाता है दिल से तो वो कोई फंक्शन उसको अच्छा नहीं लगता। जमींदारी व्यवस्था कैसे जर्जर होती चली गई उस पर पिक्चर बनाई है और यही क्वेश्चन आपके पूछ लिया। ये कहाँ दिया है, कहीं नहीं दिया चैप्टर में, आप चैप्टर पूरा पढ़ लो तो आपको मिलेगा ही नहीं। वायसराय और गवर्नर जनरल में अंतर क्या है, गवर्नर जनरल ही वायसराय था, लेकिन 1800 के बाद गवर्नर जनरल की सम्मान में बहुत वृद्धि कर दी, गवर्नर जनरल अब वायसराय कहलाएगा, ऐसा कर दिया गया, ठीक है। हाँ, पंथेर पंचाली फिल्म माँ, बिल्कुल ठीक है कैलाश, बहुत बढ़िया। सत्यजीत राय की पिक्चर है जल सागर, वास्तव में जल सागर नहीं है, जल की तरह घर हो गया है उसका, वह ऐसा कह रहा है। इसमें किसके बारे में बताया गया है? जमींदारी व्यवस्था जो है उसका पतन। देखो यहाँ लिखा हुआ है जमींदारी लाइफ स्टाइल, यह ध्यान रखना, इंग्लिश के क्वेश्चन जो है वो ज्यादा ठीक है, हिंदी तो क्या है जोड़ तोड़ से मिली हुई है, लेकिन इंग्लिश में जो लिखा हुआ क्वेश्चन है वो ज्यादा सही होगा, यह ध्यान रखना। तो यह यहाँ पर लिखा हुआ है जमींदार लाइफ स्टाइल का डिक्लाइन हो गया, इसी को इसमें बताया गया है। अब देखो ये क्वेश्चन कहाँ से आया, ये तो दिया ही नहीं है, आपके बुक में ही नहीं दिया, आप कहोगे मैडम मिला ही नहीं। चित्र सर, सारे के सारे डायग्राम जरूर ध्यान रखने। अंडुल राजमहल, इसमें एक युग का अंत हो गया। क्या बता रहा है, एक युग जब जमींदार बहुत ताकतवर हुआ करते थे, उसका अंत हो गया, अब अवशेष हैं। यह जमींदारों के पतनोन्मुख जीवन शैली पर बनी हुई है, सत्यजीत राय की पिक्चर है और अंडुल राजमहल में की गई। बिल्कुल क्लियरली इस डायग्राम के नीचे दिया हुआ और डायग्राम से क्वेश्चन उठा के पूछ लिया है ना, तो यह ध्यान रखना है। अब बात करते हैं बुकानन के बारे में। फ्रांसीसी बुकानन कौन था? फ्रांसीसी बुकानन डॉक्टर था, चिड़ियाघर की स्थापना करता अलीपुर में, वेलेजली का जो है ऑपरेशन करने वाला शल्य चिकित्सक भी था, ठीक है। यह आता है राजमहल की पहाड़ियों में और उसे देखता है, उसका खूब बढ़िया उसने वर्णन किया है। तो आपको पूछा है राजमहल की पहाड़ियां कहाँ, राजमहल कहाँ है? बंगाल में ही चल रही हूँ, बंगाल में ही पढ़ा रही हूं मैं आपको, लेकिन अभी तक मैदान वाले इलाके में थी, अब थोड़ा सा पहाड़ी की तरफ, थोड़ा सा अलग लाइफ स्टाइल जो है उसकी तरफ हम मूव कर रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं, देखो जो कोर्स में होगा नीरज वही पढ़ाएंगे, अभी आपके ये सब कुछ कोर्स में नहीं है, फिर भी मैंने आपको बता दिया वायसराय गवर्नर जनरल क्या है। बहुत सारे क्वेश्चन है इस पर, बाद में हम इस पर चर्चा करेंगे। देखो फ्रांसीसी बुकानन ने राजमहल की पहाड़ियों की क्या विशेषता बताई, उसने कहा ऐसी पहाड़ियां जो गजब की, बहुत ऊंची ऊंची, उसको भेद ही नहीं सकते, अभेद्य दिखती है। और उसने बताया बहुत खतरनाक इलाका है, कोई जाता ही नहीं है, यहाँ के निवासी जो है उनका व्यवहार मित्रतापूर्ण है नहीं। पहाड़िया लोगों का व्यवहार बहुत खराब था। खराब कैसे होगा? अगर कोई व्यक्ति मेरे जीवन या मेरे बच्चों से छेड़छाड़ करेगा तो वो व्यक्ति मुझे कभी पसंद नहीं आएगा कि यह व्यक्ति आ गया, ये फिर से हमारे जीवन में दुख लाएगा। यही स्थिति थी भारत के पहाड़ी लोगों की। क्यों? देखो अब इसको समझोगे, अंग्रेज जब भारत में आए, ठीक है, अंग्रेज क्या चाहते हैं, अच्छे से इस कड़ी को समझो। अंग्रेज चाहते हैं ज्यादा से ज्यादा जेबें भरना। जेबें कैसे भरेगी? जब राजस्व प्राप्त होगा। बताओ राजस्व कौन देगा? वह व्यक्ति राजस्व देगा ना जो स्थायी रूप से रहेगा, स्थायी रूप से रहेगा, जो खेती बाड़ी करेगा, जो हल चलाएगा, वही तो हमें राजस्व देगा। अब बात करते हैं पहाड़िया लोगों की। चलो अब कहाँ आ जाओ, पहाड़ की तरफ आ जाओ। क्या पहाड़ी लोग एक जगह रहते हैं क्या? नहीं, पहाड़ी लोग जो हैं वह तो जूम खेती करते हैं। जूम खेती क्या होती है बताओ? जूम खेती ऐसे होती है, मान लो एक बड़ी भूमि है, अब एक जगह पर हमने सारे जंगल साफ कर दिए, उसमें आग लगा दी और उसके बाद में उस झाड़ियों को जला दिया, जिससे अब यहाँ पर क्या आ गया, पोटाश आ गया। अब यहाँ पर थोड़ा सा कुदाल कुल्हाड़ी ली हमने, थोड़ा सा इसको खुरचा और यहाँ पर दालें जो है वह उगा दी, ज्वार उगा दिया, बाजरा उगा दिया, पेट भर लिया, ठीक है।
थोड़े समय तक हम यहाँ रहे, कुछ सालों बाद फिर इसको छोड़ दो, अब यहाँ पर आ जाओ, अब फिर यही प्रोसेस यहाँ पर दोहराओ। इसी को जूम खेती कहते हैं। बहुत सारी बातें मैंने आपको बताई है जो अच्छे से सुनते चले जाओ। झूम खेती क्या है, तो इस प्रकार से ये पहाड़ी लोग झूम खेती करते। अब ये पहाड़ी लोग आज यहाँ है, आज यहाँ है, फिर यहाँ, फिर यहाँ। अब इसको अंग्रेजों से कोई फायदा, अंग्रेजों को इनसे फायदा नहीं होगा। क्यों भाई, कोई स्टेबल ही नहीं है तो वो टैक्स कहाँ से देगा, है ना। और इसी वजह से अंग्रेजों को इनसे बहुत तकलीफ थी, क्योंकि राजस्व नहीं आता था, इसी वजह से इनकी आपस में लड़ाई चलती थी। तो यह ध्यान रखना, लड़ाई चलती थी यह तो ठीक है। फिर एक बात और बताती हूँ, अंग्रेजों ने क्या करा, अंग्रेजों ने 1770 में कहा इनको निर्मूल जड़ से समाप्त कर दो, निर्मूल नष्ट कर दो। निर्मूल का मतलब क्या होता है, जड़ से उठाकर कोई पौधा फेंक दो, पेड़ फेंक दो तो पूरा खत्म। 1770 में खूब मारा, खूब जो है पहाड़िया लोगों को मारा, क्योंकि पहाड़िया लोग हल चलाने को तैयार नहीं, अंग्रेजी की बात मानने को तैयार नहीं, वो बंधने वाले ही नहीं है भाई, वो तो एकदम स्वतंत्र प्राणी है। इसी वजह से बहुत दिक्कत हो रही थी और इसी वजह से उन्हें निर्मूल नष्ट करने की बात करी गई। अब आ जाओ वापस, मेरी कहानी कहाँ चल रही थी। मैंने कहा कोई आदमी, कोई भी व्यक्ति अगर मुझे या मेरे बच्चों को परेशान करेगा तो क्या मैं उसकी शक्ल देखकर खुश होंगी? नहीं होंगी। पहाड़िया लोग जब भी किसी अंग्रेज अधिकारी को देखते, वह कहते यह ऐसा व्यक्ति है जो जीवन बर्बाद करेगा, यह उस व्यक्ति का प्रतिनिधित्व करता है जो जीवन नष्ट कर देगा। तो बताओ अब ऐसा व्यक्ति आएगा तो मैं उसके स्वागत में मिठाई लाऊँगी क्या? नहीं लाऊँगी ना। उसीलिए जब बुकानन यहाँ पहाड़ियों में आया, बुकानन कब आया था बताओ, कोई बच्चा बता सकता है क्या बुकानन कब आया था? बुकानन आता है 1810-11 में, और 1770 में अंग्रेजों ने बहुत हालत खराब करी। अब जब अंग्रेजों ने इतना उनको मारा है, अब अंग्रेज अधिकारी बुकानन वहां आ रहा है तो वो लोग मित्रतापूर्ण व्यवहार नहीं करेंगे। जिस प्रकार से हम देखते हैं अमेरिका की खोज हुई, हम वहां पर देखते हैं वास्को डिगामा, तो वहां बहुत भव्य स्वागत हुआ। वैसे नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ के लोगों को बहुत ज्यादा पीड़ित किया है, सताया है अंग्रेजों ने। इसी वजह से जो है यहाँ उनका स्वागत नहीं करेंगे। यहाँ के लोग कंपनी के अधिकारियों के प्रति डाउटफुल रहेंगे कि ये फिर कोई ना कोई तकलीफ लेकर आए हैं। अब बताओ सारी बातें समझ में आई क्या? राइट आंसर क्या है? ए सही है, बी सही है, सी गलत है और डी सही है। ए फिर आपके बी और फिर डी। डी राइट कर दूं क्या? डी राइट है। आंसर क्या राइट है? डी आंसर जो है आपका राइट है। चलो बुकानन क्या था मैंने आपको पूरा बता दिया। एक डॉक्टर था, वेलेजली का शल्य चिकित्सक था, अलीपुर चिड़ियाघर की स्थापना वो करता है। देखो अब इसमें कहीं ना कहीं एक छोटा सा शब्द बदल देंगे और उससे क्वेश्चन पूछ लेंगे। यहां पर ये क्या करता है? ऑपरेशन करने वाला है, ध्यान रखना, सर्जन है, सर्जन। यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लेंगे तो थोड़ा सा इसमें ध्यान रखना। राजमल का पहाड़ी क्षेत्र में जाता है, यस प्रमीला बिल्कुल ठीक है।
एबीसीडी सारे राइट आंसर है। देखो ये यहाँ पर दिया हुआ है, वो शल्य चिकित्सक था, वो भारत का गवर्नर था, अलीपुर चिड़ियाघर स्थापना करता है और 1815 में वो वापस निकल जाता है। 18वीं शताब्दी राजस्व अभिलेखों के अनुसार राजमहल के लोगों को पहाड़िया क्यों कहा गया? अरे भाई पहाड़िया किसे कहेंगे? आपको विद्यार्थी कहेंगे, जो विद्या का अर्जन करता है वह विद्यार्थी है। पहाड़ियों के आसपास रहने वाले, पहाड़ी से जीवन बिताने वाले, जंगल के उत्पाद महुआ के फूल इकट्ठा करते थे, काठ कोयला जो है इकट्ठा करते, राल बनाते, यानी सारा जीवन पहाड़ियों में ही। इमली आम के पे-, पे-, जो पेड़ होते थे उसकी छांव में उनकी झोपड़ियां होती थी, जीवन ही पूरा उनका पहाड़ियों से लगा हुआ था, इसीलिए उन्हें पहाड़िया लोग कहा गया है ना। राजमहल की पहाड़ियों के इर्द गिर्द रहते, वहीं पर उपज से गुजर बसर करते थे, छोटे छोटे हिस्सों में झाड़ियां काटते, इसको क्या कहेंगे? झूम खेती, जो मैंने अभी पूरी समझा दी आपको। राख की पोटास से अपने खाने के लिए तरह तरह की दालें और ज्वार बाजरे उगा लेते थे। यस, बिल्कुल ठीक है। तो राइट आंसर क्या कर दूं भाई, किसका? डी जो है आपने बता दिया है सभी ने, ऑल ऑफ the above. चलो मैच करो। ऑगस्टस क्लीवलैंड, पहले समझोगे ये ऑगस्टस क्लीवलैंड कौन है। 1770 में तो अंग्रेजों ने कहा कि पूरा इनको शूट कर दो, खत्म कर दो, मार डालो। लेकिन 1780 में भागलपुर में जो कलेक्टर आया था, यानी बंगाल की ही बात बता रही हूं, इस व्यक्ति ने थोड़ा सा समझदारी से काम किया। इसने क्या कहा? इसने कहा कि जो ये पहाड़ी लोग हैं ना, पहाड़ियों का मुखिया हमारे पास आए, पहाड़ियों का मुखिया आएगा, हम उसे क्या देंगे? हम उसे थोड़ा धन देंगे, भत्ता देंगे। इसके बदले में वो क्या करेगा? वो अपने आदमियों की चाल चलन ठीक रखेगा, अनुशासन रखेगा, शांति व्यवस्था रखेगा। यह बात ऑगस्टस क्लीवलैंड ने कही थी। अच्छे से समझो ऑगस्टस क्लीवलैंड कौन था। ऑगस्टस क्लीवलैंड भागलपुर का कलेक्टर है जो 1780 में आता है। 1770 में तो बहुत झगड़े, लेकिन 1780 में थोड़ी शांति की नीति। उसने कहा हेड साहब आ जाओ, हम आपको पैसा देते हैं, उसके बदले में आप अपने आदमियों को ठीक ठाक रखो, बहुत लड़ाई झगड़े करते हैं, उनको एक स्थान पर बसा कर रखो, अनुशासन में रखो। क्या सभी व्यक्तियों ने भत्ते ले लिए थे क्या? आंसर दो मुझे। क्या पहाड़िया के मुखियाओं के द्वारा भत्ते लिए गए थे क्या? क्या सभी पहाड़िया लोगों के मुखियाओं ने भत्ते लिए थे? यस और नो, यह बताओ। ऑगस्टस क्लीवलैंड शांति की नीति, पहाड़िया का प्रतीक, देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में पचासों बार पूछा हुआ है। पहाड़िया लोग कुदाल चलाते थे, हल को हाथ नहीं लगाते थे, जबकि संथाल, अभी बताऊंगी 1800 के आगमन में संथाल आ गए और संथाल बहुत बढ़िया हल चलाएंगे, तंबाकू उगाएंगे, कपास उगाएंगे और इसी वजह से अंग्रेजों को वो आदर्श बासिंदे लगेंगे। नहीं, यस बिल्कुल ठीक लिखा, नो नहीं, सभी ने भत्ता नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? कुछ लोगों ने लिया, जिसने लिया उसका प्रभुत्व खत्म। जैसे मैंने पैसा खा लिया, अब मैं अपने गई गांव में अपने लोगों को ठीक ठाक करने, तो लोग कह रहे अरे तुम तो अंग्रेजों के आगे बिक गए, कोई उसकी बात ही नहीं मानता।
और इस प्रकार से इस नीति का कोई जो है रिएक्शन नहीं आया था। चलो राइट आंसर क्या है? ए का थर्ड आंसर राइट है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो बी देखो भाई, पहाड़िया कुदाल से खेती करते थे, तो बी का आएगा वन, यानी सी आंसर टिक कर दूं क्या? या सी जो है आंसर अभिषेक ने दे दिया है। हाँ, वो उनकी बात नहीं मानते। ये देखो यहाँ पर ये पहाड़ियां जो कितनी सुंदर इसको हॉजेस ने चित्रित किया। क्लीवलैंड का एक फ्रेंड था, उसने इसको चित्रित किया है, इतनी सुंदर तरीके से उसने चित्रित किया है कि कि, किस प्रकार से ये लोग पहाड़िया लोग जीवन बिताते थे। ये कैसे बनाया पता है? तांबे की पट्टी और उस पर एसिड से उत्कीर्णन किया गया है, इसमें इस प्रकार से ये शो हो रहा है। देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बतानी थी, आपके बेनिफिट के लिए, आपकी प्रैक्टिस के लिए आपको क्या करना है, आपको इस फॉर्म को फिल करना है जो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इस फॉर्म को बहुत नॉर्मल जो है इसमें आपको कुछ बातें भरनी है कि आप जो है कौन से सब्जेक्ट के हैं, आप आर्ट्स स्ट्रीम से हैं, कॉमर्स से हैं कि साइंस से, आपका सब्जेक्ट कौन सा है। मान लो आपका सब्जेक्ट history है, आपने यह लिख दिया और आर्ट्स ले लिया, और उसके बाद में आपका मीडियम क्या है, हिंदी मीडियम है, और आप क्या है, मान लो फीमेल मेल जो भी हैं, इसको फॉर्म को करना और यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर एकदम बढ़िया तरीके से लिखने। जब आप ये लिखोगे, यहाँ पर अपना नाम लिखोगे, तो आपको दो मॉडल पेपर बहुत ही शानदार आप करोगे तो आप कहोगे वास्तव में मैडम क्या क्वेश्चन है इसमें, बहुत अच्छी आपकी प्रैक्टिस होगी, बिल्कुल वैसे ही जैसा एग्जाम में आपके पूछे जाएंगे। तो यह जो है फॉर्म डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आज ही इस फॉर्म को जो है आपको जो है लिंक पर क्लिक करोगे, नीचे लिंक आ रहा है और फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म को जो है आपको फिल करना है, फॉर्म को फिल करते ही आपको जो है टेस्ट पेपर प्राप्त हो जाएंगे। ठीक है, समझ में आ गई क्या? एक बार सभी थम्स अप भेजकर बताओ क्या कहा मैंने, इस प्रकार से करना है। और एक और बात आपसे पूछना चाह रही हूँ, कितने बच्चे हैं ऐसे जो यूपी बोर्ड से हैं और जिन्होंने उत्कर्ष से पढ़ाई करी, चाहे उत्कर्ष के रिवीजन में पढ़ाई करी, चाहे आपने क्रैश कोर्स से पढ़ाई करी या साल भर मुझसे जुड़े हुए थे। बताओ कौन कौन से बच्चे हैं जो यूपी बोर्ड से हैं, जो उत्कर्ष से या तो मॉडल पेपर से या उत्कर्ष के क्रैश कोर्स से कहीं से भी उत्कर्ष से जुड़े हुए हैं, तो उसकी सूचना हमें दीजिए। इससे क्या होगा, आपका बहुत ही सुंदर वीडियो बनेगा और वो सभी बच्चे देख पाएंगे कितने परसेंटेज आए आपके, आपके रोल नंबर लिखकर मुझे भेजो। सभी ने थम्स अप कर दिया, यस माँ, यस, ओके मैडम, बहुत बढ़िया। सोनू जी ने लिख दिया है, रामनिवास। अब एक बात और बताओ मुझे, कितने बच्चे अभी इस वक्त जो मुझे देख रहे हैं यूपी बोर्ड से जुड़े हुए हैं और उत्कर्ष से जुड़े हुए थे, उनका रिजल्ट आ गया है, कितने परसेंटेज बने और अपने रोल नंबर मुझे भेजो। आपका वीडियो बनेगा और बहुत अच्छे से सभी को हम बताएंगे तो उससे बहुत बढ़िया लगेगा। तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ अपने रोल नंबर जो है यहाँ पर अभी चैट में मुझे भेजने हैं, ठीक है। बाकी टीम आपसे संपर्क करेगी और आपसे बात होगी, ठीक है। हम आपसे बस यूट्यूब पर जुड़े हैं, कोई बात नहीं। यूपी बोर्ड वाले जो हैं, प्राची अपने रोल नंबर लिखकर भेजो बेटा। सवोद बिहार से हो, बहुत बढ़िया, आपका रिजल्ट आ गया क्या? अभी बिहार का थोड़ी आया, यूपी का ही आया ना। हाँ रघु, क्या आप एमपी से हो? अच्छा, झारखंड से। जो यूपी बोर्ड वाले हैं और चाहे दूसरे बोर्ड से, अगर आपका रिजल्ट आ गया है और अगर आपने उत्कर्ष से पढ़ाई की है तो प्लीज अपने रोल नंबर सेंड करो, आपसे टीम बात करेगी और बहुत ही शानदार वीडियो बनेगा जो सारे बच्चे देख पाएंगे, है ना। तो जरूर ये एक रिक्वेस्ट है मेरी जिसको आपको सुनना है। पहाड़िया लोग मैदानों में बसे किसानों पर आक्रमण क्यों करते थे? अब बात करें पहाड़ी और मैदान की। पहाड़िया ऊपर है, मैदानी लोग नीचे। पहाड़िया लोग अटैक करते थे, क्यों करते थे अटैक? दो चीजें, एक तो यह कि भाई हम ताकतवर हैं यह बताने के लिए और संबंध बनाने के लिए, और तीसरी बात थी ऊपर खाने की कमी हो जाती थी, अकाल पड़ जाता, मैदानी लोगों के पास बहुत सारा खाना था, तो यह ध्यान रखना है। मैं भी आरबीएससी से हूँ, पेड बैच लिया था मैंने, प्रेरणा, ओके बहुत बढ़िया। तो यह ध्यान रखना है। यूपी बोर्ड वाले फटाफट से अपना रोल नंबर लिख के भेजो। सवोद 80% रोल नंबर लिखकर भेजो बेटा, क्या आप उत्कर्ष से जुड़े हुए थे यह भी लिखकर भेजो। अपने आप को अकाल में जीवित रखने के लिए, अपनी ताकत दिखाने के लिए, राजनीतिक संबंध, कंपनी से बगावत के लिए नहीं, कंपनी से कोई मतलब नहीं है। तो एबीसी जो है वह हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिस्ट ए को टू से मिलाना है। साहूकार के लिए एक शब्द आता है दिक्कू। खिराज क्या था? देखो पहाड़िया लोग बार बार अटैक करते तो जमींदार लोग, नीचे वाले जो लोग हैं, मैदानी लोग दुखी हो जाते, तो वो एक टैक्स देते थे खिराज, और उसके बदले में शांति लेते। व्यापारियों को वहां से जाना है उस पहाड़ी इलाके से, तो व्यापारी कहते हैं अरे मेरा माल तो ये लूट लेंगे, पहाड़िया लोग तो लूटने वाले लोग थे, तो वो भी उन्हें टैक्स दे देते थे पत्थर, और फिर बिल्कुल आराम से वहां से निकल जाते थे। तो यह ध्यान रखना है कि खिराज क्या था। खिराज जो था आपको ध्यान रखना, इस्तेमाल करने के लिए व्यापारियों को दिया जाता था, यस व्यापारी द्वारा दिया जाता था, नहीं सॉरी, आपको यह ध्यान रखना है खिराज क्या था, जमींदारों द्वारा पहाड़ी लोगों को शांति के लिए। पत्थर जो है वह व्यापारी देते थे। दामिनी कह क्या था? देखो 1832 में अंग्रेजों ने एक जमीन जो है संथालों के नाम कर दी और कह दिया आपको इस जमीन पर रहना है, यहाँ खेती करनी है, हल चलाना है, दसवां भाग जो है आपको जोतना है, और उसी को क्या कहा गया, दामिन ई को कहा गया। बताओ राइट आंसर क्या है? ए का तीन और बी का वन, ए का तीन बी का वन इसी में ही है। सी राइट कर दूं क्या? बताओ फटाफट से। अनवी ने लिख दिया यस, सी राइट कर दो। चलो अब बात करते हैं 18वीं शताब्दी के अंतिम दशकों में जंगलों की सफाई को प्रोत्साहन क्यों दिया गया? सीधी सी बात है, मैंने पूरा समझा दिया है। जंगलों की कटाई होगी तभी राजस्व अच्छा आएगा, और निर्यात के लिए फसल होगी, एक समाज स्थापित होगा और पहाड़िया लोग सभ्य बन पाएंगे। यही अंग्रेजों की मंशा थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जब एक जगह पर टिककर लोग रहेंगे, खेती बाड़ी करेंगे, जमीनों को साफ करेंगे, तभी तो टैक्स ज्यादा आएगा। तो यह ध्यान रखना है, एबीसीडी जो है राइट आंसर है। अब बात करते हैं क्या कंक्लूजन निकला, स्थायी कृषि का विस्तार किया, उसके बाद में क्या परिणाम निकला। जब स्थायी कृषि का विस्तार होने लगा, संथाल लोग आते चले गए, तो उसका परिणाम क्या हुआ? भाई सीधा सा परिणाम है, जंगल खत्म हो गए, खेतिहरों के बीच झगड़ा बढ़ेगा, झगड़ा होता था तो वो आकर के पशुओं को लूट कर ले जाते थे, अधिक से अधिक गांव पर हमले बोलते और पशु छीन कर ले जाते थे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ द अबोव जो है वह राइट आंसर हो जाएगा। भागलपुर के कलेक्टर ऑगस्टस क्लीवलैंड ने शांति स्थापना की नीति पर कौन सी शर्तें रखी? सारा बता दिया। पहाड़िया लोगों के मुखिया को भत्ता देंगे, अंग्रेज अधिकारी अपने आदमियों का, अंग्रेज नहीं पहाड़ी जो लोग हैं वह अपने लोगों का चाल चलन ठीक करेंगे, यह ध्यान रखना है। मुखिया अपनी बस्तियों में व्यवस्था रखेंगे, अनुशासन में रखेंगे, यस। ए बी छोड़ दो, सी डी, अच्छे से पढ़ना इस क्वेश्चन को। देखो यहाँ पर छोटी सी गलती कर दोगे आप, है ना, यहाँ पर एक छोटी सी गलती जो है वह आप कर दोगे। क्या गलती कर दोगे यहाँ पर? अंग्रेज अधिकारी अपने आदमियों का चाल चलन नहीं, मुखिया जो है, जो पहाड़ियों का मुखिया है वह अपने आदमियों का चाल चलन ठीक रखेगा। छोटी छोटी गलती जो है वह यहाँ पर आपकी हो सकती है, उसको अच्छे से करना है। गंजूरिया पहाड़ी के बारे में फ्रांसीसी बुकानन। अब चलते हैं एक पहाड़ी की तरफ जाता है कौन? बुकानन। वह देखता इतनी गजब की खेती, ऐसी बेस्ट सरसों और तंबाकू जो वर्ल्ड में नहीं होती। तो उसने कहा चट्टानों के बीच में गांव है, बंगाल में राजमहल की पहाड़ियों में एक पहाड़ी है गंजूरिया पहाड़। और जब वहां पहुंचता है बुकानन तो बुकानन आश्चर्यचकित होता है, क्या गजब मेहनत करी है व्यक्ति ने। इस क्वेश्चन से आपको सीखना है, चट्टानी इलाके में भी तंबाकू और सरसों दी बेस्ट हो सकती है। तो मेरे विद्यार्थी पढ़ करके क्यों नहीं सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जा सकते? हंड्रेड परसेंट जा सकते। देखो क्वेश्चन पढ़ोगे तब मजा आ जाएगा आपको। क्या कहा, एक चट्टानी इलाका था और वहां पर जुताई करी, शानदार इलाके में बदल दिया विश्व के किसी भी क्षेत्र से। यानी आप वर्ल्ड में कहीं पर किसी से पीछे नहीं रह सकते। वो खुद अंग्रेज कह रहा है कि मानव के श्रम का एकदम बढ़िया प्रयोग, बस आवश्यकता क्या है, आप अपनी मेहनत जो है मोबाइल में मत लगाओ, गेम में मत लगाओ, बाहर टाइम वेस्ट करने में मत लगाओ, खूब अच्छे से पढ़ो। सिविल सर्विसेज जो है कुछ भी नहीं, आप आराम से वहां पर भी जा सकते हो। अगर मानव श्रम का समुचित प्रयोग किया जाए तो काया पलट जाती है, यह ध्यान रखना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए बी सी डी जो है ऑल ऑफ द अबो इसका राइट आंसर हो जाएगा। संथाल क्या उगाते थे? संथाल बहुत रिच फसल है, टोबैको उससे बहुत ज्यादा पैसा आता है। सरसों, कपास, चावल, ये फसलें जो है ये संथाल लोग उगाते थे, यह ध्यान रखना। ब्रिटिश अधिकारियों ने संथालों को राजमहल पहाड़ी पर बसने के लिए क्यों आमंत्रित किया था? देखो सीयूईटी में पूछा है। अब देखो संथाल क्या राजमहल के रहने वाले थे? नहीं, वो तो भाड़े के आदमियों की तरह जमींदार उन्हें लेकर आए थे। वह स्थिर कृषि करने को तैयार थे, यस, वो रेडी थे सेटल्ड होने के लिए। इंग्लिश देखना, हिंदी थोड़ी गड़बड़ है, इंग्लिश एकदम सही है। वे प्रभावशाली जमींदार थे, लैंडलॉर्ड थोड़ी थे। क्या उनके पास जमीन थी क्या? नहीं, लैंडलॉर्ड तो वो थे ही नहीं, तो लैंडलॉर्ड नहीं थे। संथालों ने पहाड़ियों को पहाड़ियों की तलहटी में जाने के लिए, यस, Go to foot of the hill, बिल्कुल ठीक लिखा। और यही तो अंग्रेज चाहते थे कि पहाड़िया लोग हट जाए। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजमहल के मूल निवासी नहीं थे, तो ए इसका गलत है। आपके लिए सही आंसर चूज करना है तो पहले दो तो हटा दो, जैसे कौन बनेगा करोड़पति में अमिताभ बच्चन खिलाते हैं ना, दो गलत ऑप्शन हटा दो, हमेशा सबसे पहले दो गलत हटा दो। फिर क्या बचा? फिर बच गया आपका बी सही है ना, तो बी इसमें सही है। अब बताओ क्या सी सही है? क्या वो जमींदार थे? क्या वो जमींदार नहीं थे? तो सी तो गलत है, तो सीधा सीधा आंसर हो गया बी और डी। कभी कंफ्यूज हो जाओ तो यह ट्रिक अपनाना और एकदम बढ़िया क्वेश्चन कर पाओगे। ये बताया गया किस प्रकार से संथाल प्रदेश में एक पहाड़ी गांव में बताया गया है कि किस प्रकार से जो है बहुत सुंदर तरीके से इन्होंने अपने गांवों को बसाया। संथाल कौन थे? संथाल स्थायी खेती करने वाले थे। संथाल विद्रोह का नेता कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट, देखो ये अलग-अलग क्वेश्चन पूछ सकते हैं। संथाल विद्रोह का नेता कौन था? ये रहा सिद्धू मांझी। डेविड रिकार्डो, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो रेतवाड़ी व्यवस्था के बारे में जानकारी देता है। सी का सेकंड आंसर सही है, सी का सेकंड आंसर बस एक इसी में है, तो राइट आंसर क्या हो गया? राइट आंसर सी हो गया। अंग्रेजों ने दामिन ई को भूमि में संथालों को क्या कहा? आप यहां पर स्थायी रूप से बस जाओ, दसवां भाग जो है दस वर्षों में ठीक कर दो, एकदम चारों तरफ पिलर गाड़ दिए, उसी में उन्हें खेती करनी थी। तो इलाके के भीतर कुएं खोदने को नहीं कहा, जूम खेती करने को नहीं कहा, स्थायी किसान बनना है और दसवें भाग को साफ करना है। तो सी और डी जो है वह करेक्ट आंसर आपका आ जाएगा। पहाड़ियों में जब राजमहल की पहाड़ियों में बसे तो पहाड़िया लोगों पर क्या प्रभाव पड़ा? भाई संथाल तो आ गए, ठीक है, खेतीबाड़ी कर रहे हैं, पहाड़िया लोगों पर क्या बीती? भाई आज पूरा जंगल मेरा था, कभी यहाँ कभी वहां, अब ये संथाल आ गए, संथाल आ गए, पहाड़ियों को हटा रहे, तो जीवन मुश्किल हो गया। अब उन्हें बहुत छोटी अलग जमीन पर रहना पड़ा और ये तो झूम खेती करते थे तो बहुत दिक्कत में आ गए, गरीबी में आ गए, हालत खराब हो गई। पहाड़ियों के भीतर जाने को मजबूर कर दिया, चट्टानी और बंजर के भीतर सीमित कर दिया। संथालों के आगमन को पहाड़ियों ने खुशी से स्वीकार नहीं किया, बहुत प्रतिरोध किया था। हल चलाकर खेती करने के लिए बाध्य किया नहीं, कोई खेती करने के लिए बाध्य नहीं किया, उन्हें तो हटा दिया। तो ए और बी जो है वह आपका राइट आंसर हो जाएगा कि उन्हें तो यहां से जो जाने के लिए कह दिया था। जूम खेती क्या थी? जूम खेती कैसे करते थे? अलग अलग जमीन खोजते, यहाँ उर्वरता है तब तक ठीक है, फिर दूसरी जमीन पर चले जाओ। तो नई नई जमीन खोजना, प्राकृतिक उर्वरता का पता लगाना, स्थायी रूप से रहने की आवश्यकता नहीं थी। ए और बी जो है वह आपका राइट आंसर हो जाएगा। संथालों को जब पता चला कि जो जमीन उन्हें मिली है वह उनके हाथ से निकलती जा रही है, क्या हुआ बताओ फटाफट से। संथाल विद्रोह के कारण को पूछ लिया है एक्चुअली cuet ने। संथाल विद्रोह का कारण क्या कारण था? वो आकर बसे, जमीन मिल गई, खुश हो गए, हमारी जो हमारी जो दौड़ थी वो खत्म हो गई, अब हमें एकदम बढ़िया घर मिल गया। लेकिन धीरे धीरे पता चला अंग्रेज टैक्स बढ़ाते जा रहे हैं, साहूकार जिन्होंने उन्हें पैसा उधार दिया था वो वापस मांग रहे हैं, बहुत ज्यादा ब्याज मांग रहे हैं, खूब ब्याज बढ़ा दिया और नहीं दिया तो जमीन छीन लेंगे। जमींदार कह रहे हैं सारी जमीन मेरी है, तुम्हें हम हटा देंगे। तब लगा अरे यार यहाँ आने से कोई फायदा नहीं हुआ, हमें कुछ भी नहीं मिला, इसीलिए उन्होंने क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया था।
जिस जमीन को साफ किया सरकार भारी कर लगा रही है। साहूकार जो है वह क्या कर रहा है, वह बहुत ज्यादा ब्याज ले रहा है और अगर पैसा नहीं दिया तो उसने कह दिया जमीन छीन लेंगे तेरी। जमींदार भी बहुत दुख दे रहा है। पहाड़िया लोगों ने क्या अपनी जमीन प्राप्त करने के लिए आगे बढ़े? नहीं, पहाड़िया लोग आगे नहीं बढ़े, पहाड़िया लोग तो शांत हो गए, थोड़े सा विद्रोह किया फिर शांत हो गए। तो एबीसी जो है वह आपका राइट आंसर है। देखो ये बताया गया किस प्रकार से संथाल लोगों ने जबरदस्त विद्रोह करा और अब पता चल रहा है, देखो इनको सबको गुलाम बना दिया, ये हुक्का पी रहा है, यानी बढ़िया तरीके से सब जला जलू के उनको नष्ट कर दिया, अब शांति है। पांचवी रिपोर्ट ब्रिटिश संसद में कब आई? 1813 में। पहाड़ियों को निर्मूल जो है नष्ट कर देने की क्रूर नीति, निर्मूल जो है नष्ट कर देने की नीति कब अपनाई गई थी? तो यह ध्यान रखना है 1770 में यह बात कही गई। गंजूरिया पहाड़ी को बुकानन कब पार करता है? 1810-11 में वह वहां से चलता है। संथाल विद्रोह मोस्ट इंपॉर्टेंट, यह ध्यान रखना 1856 में हुआ था। और दक्कन विद्रोह 1875 मोस्ट इंपॉर्टेंट, 12 मई 1875 पूना सुपा गांव में दक्कन में विद्रोह हुआ था। चलो राइट आंसर क्या है? ए का 2 है और बी का 4 है। ए का 2 और बी का 4 इसमें नहीं है, इसमें ये बी राइट कर दूं क्या? फटाफट से बताओ। यशवी, यस, आनवी बिल्कुल ठीक है। संथालों के बारे में बुकानन क्या कहता है? बुकानन कहता है ये लोग बहुत होशियार है, बहुत बढ़िया जमीन को साफ करते हैं, लेकिन इनकी झोपड़ियां बहुत छोटी छोटी, मैली कुचली गंदी है, ऐसे कहता है। जमीनें साफ करने में होशियार है, नीचता से रहते हैं, यानी लाइफ स्टाइल जो है बहुत बेकार है। झोपड़ियां इनकी बड़ी है नहीं, छोटी है और बिल्कुल क्लीन नहीं है। झोपड़ियों में बाढ़ नहीं होती, बिल्कुल ठीक है, लकड़ियों से बनी हुई है। ए बी डी जो है वह इसका राइट आंसर है। देखो इसका पैराग्राफ दिया, इसमें इसने बताया है नीचता से रहते हैं, बाढ़ नहीं होती, दीवारें सीधी छोटी छोटी है और मैली हुई है, छोटी छोटी इनकी झोपड़ियां जो है बनी हुई है। वनों की कटाई के बारे में वह कहता है कि बहुत बढ़िया पेड़ों के साथ, देखो यह बुकानन केवल केवल एक चिकित्सक नहीं था, जमीनें देखता था, बताता कहाँ अभ्रक है, कहाँ ग्रेनाइट बढ़िया है, उसके बारे में भी बताता था और बहुत सारी बातें और उसके। देखो यहाँ पे टसर मतलब क्या होता है, रेशम, और लाख के लिए बहुत अच्छे बागान उगाए जा सकते हैं। वह कह रहा है जमीन भारत की सोना उगलने वाली है, यहाँ के लोग काम कम करते हैं, थोड़ा सा ही करते हैं, अगर पूरे जंगल को खेत में बदल दो तो बहुत बढ़िया, हमारे पास धन ही धन हो जाएगा। और इसी वजह से जंगल कटते चले गए, तो यह आपको ध्यान रखना है। दक्कन विद्रोह की बात करते हैं, 30 से अधिक गांवों में फैला था, 6500 वर्ग मील से ज्यादा। वास्तव में हुआ क्या, 12 मई 1875 पूना चलते हैं, सुपा गांव, 1875 पूना, पूना में चलते हैं सुपा गांव। देखो अंग्रेजों ने बिल्कुल पल्ला झाड़ लिया, लेकिन वास्तव में विरोध अंग्रेजों की वजह से ही हुआ था। देखो कड़ी कैसे जोड़नी है, अंग्रेज है अंग्रेज, अंग्रेज बहुत ज्यादा टैक्स लगा रहे हैं किस पर, साहूकारों पर, जमींदारों से, और इसी वजह से जमींदार जो है वह किसानों पे लगा रहे हैं।
अब किसान किसके पास जा रहा है पैसा मांगने के लिए? उधार साहूकार से, क्योंकि लगान नहीं दिया तो जमींदार जमीन ले लेगा, नीलाम हो जाएगी, इसलिए साहूकार से वो क्या ले रहे हैं? ऋण ले रहे हैं। अब साहूकार भी बदमाश, साहूकार क्या कर रहे हैं, इतना ऋण जो है उन्होंने जो ऋण लिया उस पर उस ऋण से भी ज्यादा ब्याज लगा रहे हैं। बताओ क्या ब्याज मूलधन से ज्यादा होता है? नहीं होता। लेकिन अंग्रेजों ने इतनी हालत खराब कर दी थी, बीच में साहूकारों ने भी हालत खराब कर दी। अंग्रेजों ने तो हालत खराब करी, साहूकार भी जो है बहुत ज्यादा उससे टैक्स के, बहुत ज्यादा जो है ब्याज के रूप में पैसा वसूल कर रहे थे। और इसी वजह से देखो किसानों ने कहा कि वास्तव में तकलीफ किसकी वजह से है, मान लो ये पैसा उधार लिया और मैंने यहाँ पर लिख कर दिया। पहले हम लोग लिख कर नहीं पैसा लेते थे, हम आपस में बातचीत करके पैसा उधार ले लेते और उसमें कोई ब्लेम नहीं कर सकते, दिया कि नहीं दिया पता नहीं। लेकिन अंग्रेजों ने कहा सब कुछ लिखित होना चाहिए। चलो अब ये रूल बन गया। मैंने मान लो किसी से पैसा उधार लिया, उस कागज में से ही तो बोल रहा है, वो कागज ही तो बोल रहा है कि आपका मैडम पैसा उधार है, आपको ब्याज देना पड़ेगा। तो मुझे गुस्सा किससे है? उस कागज से है, क्योंकि अनपढ़ लोग थे, पढ़े लिखे नहीं थे किसान, तो उन्होंने कहा अगर इस कागज को जला दे तो क्या होगा, तो हमारा उधार खत्म। और इसी वजह से उन कागजों को, बइयों को, लेखा बइयां जला दी गई। टॉपिक यही है आपकी बुक में। हाँ बेईमान थे वो, बिल्कुल प्रेरणा, तो यह ध्यान रखना है। इसी वजह से दक्कन में विद्रोह हुआ, देखते ही देखते तीस से ज्यादा गांव में फैल गया। साहूकारों की मंडियों में आग लगा दी, दुकानों में आग लगा दी, सारी लेखा बइयां जला दी। क्या हुआ साहूकारों का? साहूकार अपनी धन दौलत छोड़कर चले गए पास के गांव में जीवन बचाने के लिए। पुलिस थाने स्थापित किए गए, बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार किया, 95 लोगों को दंड दिया, बहुत सारे लोगों को। और अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है वह सामने आ गया। अंग्रेजों को ऐसा फील हुआ कि कहीं भारत में वापस अठारह सौ सत्तावन की तरफ बड़ा गदर तो नहीं हो रहा, और इसी वजह से इसका इतना महत्व है। क्वेश्चन पूछ ले, बताओ अठारह सौ सत्तावन के गदर की तुलना किससे की गई है? अठारह सौ सत्तावन का गदर, उसकी तुलना किससे की गई? दक्कन विद्रोह जो बारह मई अठारह सौ पचहत्तर में पूना के सूपा गांव में हुआ था, अहमदनगर सभी जगह उसको चपेट में ले लिया और बहुत बड़ा विद्रोह हो गया। तो क्वेश्चन यहाँ पे पूछ सकते हैं, ध्यान रखना है, क्या तीस से ज्यादा अधिक गांव में यह फैल गया था। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन जो है उसकी बात करते हैं। दक्कन विद्रोह जो है उसके खिलाफ ब्रिटिश अधिकारियों ने क्या किया? पुलिस थाने गांव-गांव में, पहले पुलिस थाने नहीं थे, व्यक्तियों को दंडित किया। अंग्रेज क्या कर सकते हैं? अंग्रेज हमें जेल में डाल सकते हैं, हमें उड़ा सकते हैं तोपों से, यही करेंगे और यही उन्होंने किया। यस, मूलधन से भी ज्यादा साहूकार भाग गए। हाँ साहूकार भाग गए। क्वेश्चन ऐसा पूछा जा रहा है साहूकारों का क्या हुआ, तो हाँ सौ पे दो हजार रुपए ब्याज, यही बता रही हूँ। देखो यहाँ पे बताया गया है, पूना के सुपा गांव में हमने क्या देखा, लोग सड़कों पर आ गए, राख के ढेर और बहुत सारे जो लोग हैं उनके अनाज को, सामान को जला दिया। साहूकार कौन होते थे? जो पैसा उधार देते थे। किराया जीवी किसे कहा गया? जो अपनी संपत्ति को किराए पर दे देते। देखो रिकॉर्डो जो है वह कहता है भारत में स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लगाने से भारत के लोग किराया जीवी बन रहे हैं, आलसी बन रहे हैं। मुझे पैसा मिल रहा है, मेरे एक बहुत बड़ी जो जमीन है वो किराए पर दी हुई है, फैक्ट्री है, मुझे पैसा आ रहा है, मैं काम ही क्यों करूं, मैं आराम से सोई रहूंगी। तो इसी वजह से रेतवाड़ी व्यवस्था लागू की गई, क्योंकि स्थायी बंदोबस्त से जमींदार किराया जीवी बन गए थे। तो यह किराया जीवी एक्विडेंट अभी आपको बताई थी मैंने, जो तांबे की पट्टी उस पर एसिड से उत्कीर्णन करते हैं उसी को क्या कहते हैं, एक्वाटिंट कहते हैं। तो राइट आंसर क्या है, ए का थर्ड और बी का वन राइट आंसर है। ए का थर्ड और बी का वन तो किसी में नहीं है ना, तो ए आंसर जो है वह राइट है। ये एक्वाटिंट बता दिया, ये किराया जीवी, ये मैंने आपको सारा बता दिया है। बंबई दक्कन में राजस्व की नई प्रणाली क्यों लागू की गई? जब अंग्रेजों ने एक इतना बढ़िया सेटलमेंट लगा दिया था, स्थायी बंदोबस्त, परमानेंट सेटलमेंट, फिर क्यों ये नया बंदोबस्त लगाया? देखो समय बीता, धीरे धीरे फसलों की कीमतें बढ़ी, समय के साथ हर वस्तु की कीमत बढ़ती है, कीमतें बढ़ती चली गई, फायदा बढ़ता चला गया, लेकिन कंपनी को कुछ नहीं मिल रहा। अब कंपनी दुखी है कि मेरे हाथ तो बंधे हुए, मैंने तो फिक्स कर दिया, अब फिक्स नहीं करना, अब 30 साल तक के लिए फिक्स करेंगे। तो ध्यान रखना है, अब राजस्व की नई व्यवस्था की गई रेतवाड़ी, और उसमें 30 वर्ष के लिए जो पैसा है वह फिक्स किया गया, उससे ज्यादा फिक्स नहीं किया गया। 1810 में कीमत बढ़ गई, उपज के मूल्य में वृद्धि हुई, जमींदार की आय में इनकम बढ़ी, लेकिन कंपनी की इनकम इंक्रीज नहीं हुई। और कंपनी चाहती है कि भाई मेरा पैसा बढ़े, कंपनी बहुत लालची थी और इसी वजह से जो है दिक्कत आई। तो सी को छोड़ दो, ए बी डी जो है वह आपका राइट आंसर है। समाचार पत्र में छपी रिपोर्ट, इसमें बताया गया है कि जो ऋण लेते थे, ऋण पत्र और दस्तावेज मांगते थे, ऋणदाताओं पर हमला करते, और इसी वजह से क्या इसमें बताया गया। देखो आप इसको पढ़ना। क्वेश्चन नंबर 42, किस प्रणाली के अंतर्गत राजस्व की राशि रैयत से, अब इसमें यूं पूछ ले कि रेतवाड़ी बंदोबस्त में किसके साथ समझौता किया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जमींदारी में जमींदार के साथ, जमींदार कौन थे? राजा वगैरह, बड़ी बड़ी भूमि के मालिक। रेतवाड़ी में डायरेक्ट रेत से यानी किसान से समझौता किया गया। और महलवाड़ी में गांवों के ग्रुप होते थे जिसे महाल कहा जाता था, जो आप आगे पढ़ोगे, यहां पर नहीं दिया है, तो ध्यान रखना है। रेत के साथ किसमें, रेतवाड़ी व्यवस्था जो थी उसमें रेत के साथ संबंध करते थे। चलो, रेतवाड़ी व्यवस्था से किसानों पर क्या इफेक्ट हुआ? क्या बहुत खुश थे? क्या बढ़िया व्यवस्था थी? भारत की स्थिति सुधरी? टैक्स बहुत ज्यादा रखा गया और गिरफ्तार अंग्रेज लोग जब राजस्व लेने आते, अगर मान लो राजस्व नहीं है, खेतीबाड़ी नहीं हुई, तो फसलें उठाकर ले जाते। लोग इतने दुखी हो गए कि छोड़कर ही चले गए। और उसी समय में पड़ गया अकाल। 1832 से 34 में जब अकाल पड़ गया, हमारे पास खाने को ही नहीं है तो मैं दूंगी क्या। और उस समय बकाया राशि यानी जो बाकी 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 राशि वो बहुत आगे बढ़ गई। तो यह ध्यान रखना है। राइट आंसर क्या होगा? किसान गांव छोड़कर चले गए, किसानों की फसलें जब्त कर दी, गांव पर जुर्माना लगा दिया, अकाल बहुत ज्यादा पड़ा और इसीलिए जो है यह ध्यान रखना है। क्या समझा दो एक मिनट में, डेविड रिकार्डो को समझा दो। बिल्कुल, डेविड रिकार्डो ने कहा स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था जो होती है उसमें क्या फिक्स कर लिया, ऐसा नहीं करना। रेतवाड़ी में कह दिया मान लो यह भूमि है और इस पर आपका क्या कर दिया, राशि निश्चित कर दी जो इतना रुपए देना है। अब जो है अगर आपको एक्स्ट्रा अधिक लाभ होगा तो उस पर भी हम टैक्स लगाएंगे। अधिक लाभ जो होगा उस पर क्या कर सकती है कंपनी, कर लगाएगी टैक्स। इसी को रेतवाड़ी व्यवस्था डेविड रिकार्डो का जो विचार है वह यही था, ठीक है, यह डेविड रिकार्डो का विचार था। 1860 के दशक से पहले ब्रिटेन में कच्चे माल के तौर पर आयात की जाने वाली समस्त कपास जो थी उसका तीन चौथाई भाग कहां से आता था? नई दुनिया से। इंग्लैंड को जो कपास है वो सबसे ज्यादा अमेरिका देता था और यही इंग्लैंड को चिंता थी, मान लो बाई चांस अमेरिका में कुछ गड़बड़ हुई तो हमारे को कपास कौन देगा, सारी फैक्ट्रियां बंद हो जाएगी। और इसीलिए वो दूसरे सोर्स ढूंढने की कोशिश में लगे हुए थे। वह दूसरे सोर्स क्या थे देखोगे, पहला राजस्व बंदोबस्त कब लागू किया गया? 1820। मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वह क्वेश्चन यह है, यहां पे ध्यान रखोगे। ब्रिटेन में कपास आपूर्ति संघ की स्थापना अठारह सौ सत्तावन में और मैनचेस्टर कॉटन मिल अठारह सौ उनसठ में स्थापित हुई। तो ए का सेकंड और बी का जो है थर्ड आंसर और सी का वन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोर्ड में काफी बार पूछा हुआ है, ध्यान रखना है आपको इस क्वेश्चन का। चलो अब बताओ भारत में कपास क्यों हुई? खूब अच्छे से कपास भारत में क्यों होती थी? इसका कारण भारत में भूमि बहुत अच्छी थी, जलवायु बहुत अच्छी थी, लेबर खूब सारी थी और इसी वजह से भारत में जो है खेतीबाड़ी कपास की बहुत बढ़िया होती थी। तो राइट आंसर मशीनें थी क्या? नहीं, मशीनों से कोई मतलब नहीं, ए बी सी जो है वह हमारा राइट आंसर। चलो इसी के साथ आपसे आज्ञा लेना चाहूंगी, धन्यवाद।